अगर आपका मन आपकी बात मानता क्या आप चिन्ता पैदा करतें आप बस ये सरल साधना कीजिए अगर आप दूसरा को योग नहीं कर सकते तो इतना तो करी सकते हैं ना आप ऐसा कीजिए जो आपकी जीवन से सम्बंदित हो कीए आप देखेंगे कि आपकी आधी चिन्ता शा कहीं और मत देखिये, कहीं भी दूसरी जगा, बात बस इतनी सी है, कि आपका अपना शरीर और मांसिक धांचा, आपके बात नहीं मान रहे हैं, तो आपने बहुत सी बाते कहीं, मैंने कोशिश की और ये पूरी कैलिफोनिया में जो बड़े-बड़े शब्द घूम रहे हैं, आपको चुनता है, उसे जाने देने की कोशिश कीजिए, क्या ये चली जाती है, यहां तक की फ्लू भी, कमबक्त फ्लू तक नहीं जाता है, आया न, साधरान से सर्दी भी नहीं जाती है, आप कहते हैं, जाओ क्या ये चली जाती है, इसलिए हमें समरपन के इन सजावटी चक्रों में नहीं पढ़ना चीए, ये सब इदर उदर की बात हैं, कोई नहीं जानता कि समरपन क्या है, क्योंकि जब ऐसा होगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा क्या ऐसा हुआ है, आप ऐसा नहीं कर सकते, मैंने समरपन कर दिया, ये कैसे सम्भ़व है, तो उन चीजों को छोड़ कर, खास तोर पर, जैसे मैंने कहा है, आपने यूजर मैनुविल को नहीं पढ़ा है, कि ये कैसे काम करता है, हमें इस पर ध्यान देना होगा, ये सिस्टम इस तरह से बना है, कि अगर आप अपना हाथ ऐसे रखें, तो ये एक तरीके से काम करेगा, अगर आप ऐसे बहुत साधा परिश्कृत है, ये मशीन असाधारन रूप से जटिल है, ये जिस चीज के लिए बनी है, उसे उस तरह इस्तेमाल करने के लिए व्यक्ति को एक निश्चित तरह का ध्यान देने की जरूरत है, वरना ये खुद को अस्तव्यस्त कर लेगी, अब कई कारक हो सकत हैं, कुछ पालन पोशन के मुद्दे हो सकते हैं, तमाम तरह की चीज़े हैं, पर अपनी समस्याओं के लिए इन में से किसी भी चीज को कारण मन ठहराइए, जरूरी बात बस ये है, आप अपने मन को वैसे नहीं रख पा रहे हैं, जिस तरह से आप उसे चाहते हैं, आपकी अब हम उन व्यक्तियों को बदल नहीं सकते, अब आप कोई अलग पिता या दादा नहीं चुन सकते, अब वो बीच चुके हैं, पर आप इसे रूपांतरित कर सकते हैं, आपको ये समझना चाहिए, अब भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको चिंता का विकार है, फिर भी अगर आप एक गाजर का टुकड़ा भीतर डालते हैं, तो यहाँ एक ऐसी बुद्धिमत्ता है, जो एक गाजर को एक मनुश्य में रूपांतरित कर सकती है, इसका मतलब हर रोज आपके भीतर एक नए शरीर का निर्मान हो रहा है, अगर आप इसकी थोड़ी सी भी जिम्मेदारी ले ले लें, तो आप पूरी तरह से एक नई शारिरिक और मानसिक प्रक्रिया का निर्मान कर सकते हैं, हमारे साथ कुछ ऐसा हुआ, पिछले साल हम लोग तिबत में ट्रेकिंग कर रहे थे, मैं एक टेंट में था, मैं कुछ काम कर रहा था और दूसरा एक व् जिनों मिलने वाले चीनी मिट्टी के चाकों का पता है, तो पास में दूसरी महिला उस व्यक्ति से कहती है, यह बहुत तेज चाको है, ध्यान रखना, यह मुझे थोड़ा परेशान करता है, मैं ऐसे देखता हूँ, क्योंकि यह एक बड़ा अदमी है, अगर वो कोई बच् ही होना चाहिए, अगर उसकी धार तेज ना हो, तो आप उसे चाकों क्यों कहेंगे, तो मैंने उसे अंदेखा किया और काम करता है, आगले दो मिनटों में वो फिर कहती है, यह बहुत तेज चाकों है, ध्यान रखना, मैंने का आप बस करो, वो एक बड़ा अदमी है, उसे अकेला छोड़ दो, उसे पता है चाकों को कैसे इस्तिमाल करना है, वो एक छोटा से चाकों नहीं समाल सकता, यह कोई बहुत भारी मशीनरी या अंतरिक्षियान या ऐसा कुछ नहीं है, कि उसे पता नहीं कि इसे कैसे चलाना है, यह एक चाकों है, वो कहती है, नहीं सद्ग और अगले दो मिन्टों में वो अपनी उंगली काट लेता है उसके बाद मैंने हाद मान लेटी यही सब हो रहा है जीवन के साथ यही सब हो रहा है आपके पास एक बुद्धी है जिसके लिए आपके पास कोई परियाप्त स्थिर आधार नहीं है या दूसरे शब्दों में आपके पास एक तेज चाकू है माफ किज़ेगा बहुत ही तेज चाकू आपके हाथ में एक बहुत ही तेज चाकू है पर आपका हाथ स्थिर नहीं है जरा देखिए यह आपका ही मन है जो सारी पीड़ा पैदा कर रहा है न हाँ या नी तो आपके पास है बहुत तेज चाकू है ये जितना धारदार होगा उतने ही आप खुद को काट लेंगे तो हमें चाकू को कुंद नहीं करना है हमारे पास बस एक स्थिरहाथ होना चाहिए है न? इसके बारे में कुछ नहीं किया गया है लोग इन तमाम शांतिकर दवाओं और बकवास के साथ जो आप लेते हैं उससे चाकू को कुंद करने की कोशिश कर रहे हैं चाकू को कुंद करना हल नहीं है क्योंकि अगर आप अपने होनी की संभावना को ही कम कर देते हैं तो सब ठीक होगा अगर हम आपका आधा दिमाग घटा दें तो आप काफी शांत रहेंगे क्योंकि चिंता पैदा करने के लिए थोड़ा दिमाग लगता है अगर हम सच मुझ में आपका आधा दिमाग घटा दें मनश्य जो खोज रहा है, वो किसी तरह असीम होना है, किसी तरह और अगर ऐसा होना है, तो आपको एक स्थिर आधार बनाना होगा चाकू को हटाने की जरूरत नहीं है, चाकू को कुंद करने की जरूरत नहीं है बस हाथ को स्थर रखने की जरूरत है कोई प्रक्रिया नहीं करनी है इनर इंजिनिरिंग का योग का बस यही अर्थ है जब मैं योग कहता हूँ कैलिफॉर्निया में रहने की वज़े से उन सभी असंभब मुद्राओं की कल्प नामत कीज़े योग का अर्थ मुद्राओं नहीं है योग का आर्थ है मिलन योग का शाबदिकर्थ है मिलन ये मिलन का पहला रूप है आपका दाया और बाया इसे योग में पिंगला और इडा कहा जाता है य़े आपके भीतर पौरोश और स्त्रेण है इन्हें बस एक साथ कर दें, आप बस ये सरल साधना कीजे अगर आप दूसरा को योग नहीं कर सकते तो इतना तो करी सकते हैं न आप ऐसा कीजे जो आपके जीवन से संबंदित हो ये चड़ता हुआ सूरज हो सकता है सूरज उपर आ रहा है सूरज के उपर आए बिना इस ग्रापर आपका स्तुत्व ही नहीं होता है न आपके भीतर जीवन की गर्माहाट सिर्फिस लिए है क्योंकि सूरज उपर आता है तेड का ऑक्सिजन छोड़ना और उसके लिए आप कार्बन डायोकसाइड छोड़ते हैं और ये अदला बदली हो रही है इसके बिना आप जीवित नहीं होते हैं न इसकी ओर कुछ इस तरह इसे देखिए जो भोजन आप खाते हैं सूरज जिस धर्ती पर आप चलते हैं जिस हवा में सांस लेते हैं जो पानी पीते हैं जो लोग आपके आसपास रहते हैं इन में से कुछ भी चुण लीजे बस ये कीजे आपके दाएं और बाएं को पूरी तरह एक साथ कर दीजे इस तरह नहीं इस तरह नहीं बिलकुल सीधे ठीक है बस किसी ऐसी चीज की ओर देखें जो आपके लिए सच में माइने रखती है शायद सूरज, शायद आकाश, शायद बादल, शायद एक पेड़ या कोई व्यक्ती, शायद एक बच्चा, एक जानवर, कोई माइने ने रखता कि क्या बस उसकी ओर देखें, लगातार 10-12 मिन्टों तक दोनों हाथों को जोड़े रखें, आप देखेंगे कि आपके आधी चिंता शान्त होनी शुरू हो जाएगी क्योंकि वास्ताव में संघर्ष ये है कि आपके भीतर दो आयाम है मैं इसके विस्तृत विवरन में नहीं जाना चाहता क्योंकि योग शरीर विज्ञान इसके बारे में विस्तार से बताता है लेकिन सरल शब्दों में कहें तो आधुनिक चिकित सा विज्ञान आपको बता रहा है कि एक दाया दिमाग है और एक बाया दिमाग है ठीक है? बस इन दोनों चीज़ों को एक साथ रख दीजे ऐसे किसी भी चीज की ओर परम, प्रेम और प्रशंसार से देखिए जो आपके लिए माहिने रखती है वो आपके पत्नी हो सकती है, आपके पती हो सकते हैं आपकी संतान हो सकती है, एक पेड़, एक कुता, आकाश, सूरज, चान इन में से हर चीज आपके जीवन के लिए जरूरी है कैसा नहीं? आप इन में से जिस भी चीज के साथ जुड़ाव महसूस करते हैं इन दोनों चीजों को एक साथ रखते हुए, उनकी और परहम मंधुरता से देखिए ये पहचानते हुए कि वे आपके लिए कितने जरूरी है कई चीजें बदल जाएंगे ये योग का पहला रूप है, अगर मैं ये करता हूँ तो ये मुश्किल हो जाता है और नमस्कार करने के कई तरीके हैं, इस तरह, इस तरह, इस तरह, इस तरह ये सबसे सरल चीज है, यहीं से शुरू कीजे, ठीक है?